Learners, good morning. Welcome back to my YouTube channel. आज का session बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। इंटरेस्टिंग क्यों? क्योंकि आज का ये session मैं लेकर आई हूँ उन स्टूडेंट्स के लिए जो इस बार जुलाई में social science का री एग्ज़ाम देने वाले हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि आपको आंसर्स कैसे अटेम्प्ट करने हैं। सबसे पहले जो स्टूडेंट्स होते हैं वो social science को बहुत डिफ़िकल्ट समझते हैं। उन्हें लगता है पूरे ग्लोब को लर्ना, लर्न करना, इतनी मोटी मोटी बुक्स को पढ़ना, इतना वास्ट सिलेबस हम कैसे कवर करेंगे। बिल्कुल स्टूडेंट्स, मैं आपसे इस बात से सहमत हूँ कि social science का स्टूडेंट सिलेबस जो है वो बहुत वास्ट होता है, बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन जैसे आप मैथ्स में कहा जाता है ना कि जब तक आप मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस खुद से सॉल्व नहीं कर कर देखेंगे आपको मैथ्स नहीं आएगा। The same thing is happen in social science. हो सकता है मेरे व्यूज़ किसी टीचर से या आपके टीचर से मैच ना करते हों, लेकिन ये मेरी थ्योरी है। मैं मानती हूँ कि इतने लंबे चौड़े सिलेबस को केवल लर्न करना is not sufficient. जब तक आप उसे लर्न करके रिटन प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आप अच्छे मार्क्स नहीं ले पाएंगे। एक्चुअली social science एक ऐसा सब्जेक्ट है, या आप कह सकते हो कि जितने सारे सब्जेक्ट्स आप पढ़ते हो लेकिन social science को आप जीते हो। कैसे? अरे आपकी डेली लाइफ, पेड़ पौधे आपको ऑक्सीजन देते हैं, जिस ऑक्सीजन में आप सांस लेते हो और आप जिंदा हो, उसी पेड़ पौधों को social science में हमने नाम दे दिया वनस्पति। क्या आप वनस्पति को जीते नहीं हैं? जीते हैं। सेकंड, नदियाँ कहाँ से निकलती हैं, उनमें पानी कहाँ से आता है, वो बहकर कहाँ पर जाकर गिरती हैं। जब वो अपने निकलने के स्थान से निकलती हैं और समुद्र में गिरती हैं तो बीच में कैसी कैसी नई नई अच्छी अच्छी आकृतियां बनाती हैं। जहाँ से नदियाँ निकलती हैं वहाँ की जो भूमि होती है वो उपजाऊ क्यों होती है? ये सब आप जीते हो।
बारिश में भीगना किसे अच्छा नहीं लगता, लेकिन ये टिप टिप करती बूंदें आसमान से कैसे गिरती हैं, क्या आप जानना नहीं चाहते? और फिर अचानक तापमान इतना बढ़ जाता है कि आपको बहुत गर्मी महसूस होती है। सूर्य ज़ोर से चमकता है और आप गर्मी महसूस होने पर कूलर, पंखे, एसी की तरफ भागते हैं। तो क्या आप उस गर्मी को, आप उस तापमान को जी नहीं रहे हैं? उसके बाद जिस टिप टिप करती बारिश की बूंदों की हमने बात की, जब तापमान गिरता है तो वहाँ पर वो बर्फ़ की बूंदें बन जाती हैं, जिसे आप हिम वर्षा कहते हैं। और जो पर्वत होते हैं वो बर्फ़ से कैसे ढके रहते हैं, और जो पठार होता है वो दिखने में कैसा होता है। बहुत बार आपके एसएसटी के टीचर्स ने कहा होगा, एक मेज की तरह दिखने वाला स्ट्रक्चर पर पठार कहलाता है। लेकिन पर्वत कैसे बनते हैं और पठार कैसे बनते हैं? इंटरेस्टिंग नहीं है जानना? बिल्कुल इंटरेस्टिंग है। और बहुत सारे मेरे प्यारे प्यारे विद्यार्थी ये सोचते हैं कि social science जो है वो एक स्टोरीज बेस्ड है। Stories based means they are trying to be fool the teachers. First line answers की लिख देते हैं, लास्ट लाइन आंसर की लिख देते हैं और बीच में ऊट पटांग स्टोरीज भर देते हैं या फिर बॉलीवुड के नए नए सॉन्ग्स। एक्चुअली जब हम पेपर चेक करते हैं तो स्टूडेंट्स की ये कॉमन मिस्टेक्स हमें नज़र आती हैं। प्यारे विद्यार्थियों, social science स्टोरीज, ऊट पटांग स्टोरीज लिखने का सब्जेक्ट नहीं है। आप इसमें केवल फैक्ट लिखिए। अब मैं आप आती हूँ आज के टॉपिक पर। आपको अपने आंसर्स कैसे प्रेजेंट करने हैं, आपने लर्न कर लिया, लेकिन जब तक आपने वे ऑफ प्रेजेंटेशन यानी आपने अपने लर्न किए हुए आंसर को कैसे प्रेजेंट करना है, जब तक आप उसकी रिटन प्रैक्टिस नहीं करेंगे आप उसमें सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे। यहाँ मैं आपके सामने दो क्वेश्चंस रख रही हूँ। ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है कि आपको उन सर्कमस्टांसेस को डिफाइन करना है, डिस्क्राइब करना है जिससे फ्रांस के अंदर जो रेवोल्यूशन, रेवोल्यूशनरी जो प्रोटेस्ट था वो बढ़ा।
अब मेरे वो विद्यार्थी जो अपने आप को बहुत इंटेलिजेंट समझते हैं, अकॉर्डिंग टू मी मेरे लिए सारे ही इंटेलिजेंट हैं, लेकिन कुछ बच्चे मेहनत कम करते हैं और कुछ बहुत ज़्यादा। तो जो स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा लर्न करते हैं उनके लिए आप फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस को इस तरह से अटेम्प्ट करेंगे। फर्स्ट आपने हेडिंग बनाई, उसके बाद उस हेडिंग को आपने डिफाइन किया। जहाँ पर आपका पहला पॉइंट ख़त्म हो जाता है उसके बाद आप एक लाइन छोड़ेंगे, उसके बाद आप सेकंड पॉइंट लिखेंगे, उसको डिस्क्राइब करेंगे, फिर एक लाइन का गैप देंगे, नेक्स्ट हेडिंग लिखेंगे, उसे डिफाइन करेंगे। अब आपको करना कैसे है, आपको बहुत लिमिटेड लिखना है। आंसर का साइज़ देखकर कोई भी टीचर आपको नंबर नहीं देता है बेटा। एक बात अपने दिमाग में बिठा लीजिए, आपको जितने पॉइंट्स आप लिखते हैं पॉइंट्स के अकॉर्डिंग ही मार्क्स मिलते हैं। यदि आपके जो आंसर्स हैं, क्वेश्चंस हैं, वो वन मार्क्स के हैं तो try to be very limited. आपका आंसर एक शब्द, एक वर्ड या फिर एक लाइन में ही आना चाहिए, उससे बड़ा आंसर लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है। थ्री मार्क्स के क्वेश्चन में आप इस तरह से थ्री पॉइंट्स लिखें और उनको डिस्क्राइब करें, दैट्स इट. फाइव मार्क्स के क्वेश्चन में आप फाइव पॉइंट्स लिखें और उनको डिस्क्राइब करें, दैट्स इट. अब मेरे वो प्यारे विद्यार्थी जो मेहनत थोड़ी कम करते हैं, आप केवल जो हेडिंग्स होते हैं, जो की पॉइंट होते हैं, आप उनको मेमोराइज करिए, उनको याद करके और इस तरह से डायग्राम फॉर्म में लिखिए। हाँ, मैं ये तो नहीं कह सकती कि आपने डिस्क्रिप्शन नहीं की है यहाँ पर तो आपको पूरे फाइव मार्क्स मिलेंगे, लेकिन एटलीस्ट आपको थ्री मार्क्स टीचर्स से मिल जाएंगे। इस बात के लिए मैं श्योर हूँ। आपको बीच में जो आंसर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है उसकी हेडिंग लिखिए और उसके चारों तरफ आप इस तरह से डायग्रामिक फॉर्म में या आप कह सकते हो माइंड मैप की तरह आप उसको पॉइंट्स को लिख दीजिए। इससे क्या होगा कि यदि आप उसी चीज़ को पैराग्राफ फॉर्म में लिखेंगे तो टीचर को ढूंढने में बहुत परेशानी होती है, और यदि आप उसको इस तरह से लिखेंगे तो आपका वे ऑफ प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा जाता है, आपका इम्पैक्ट बहुत अच्छा पड़ता है कि स्टूडेंट्स को कुछ तो आता है। आज मैं आपको हिस्ट्री का first chapter French revolution describe कर रही हूँ, तो ये उसका फर्स्ट क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
कि जब लुई सिक्सटीन्थ का राज्यरोहण हुआ था, उन्हें क्राउन दिया गया, तो फ्रांस की आर्थिक स्थिति कैसी थी? अब यहाँ पर मैंने आपको पहले ही बताया, ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स और इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स दोनों इसमें से लर्न कर सकते हैं। फ्रांस की कंडीशन क्या थी हमने पढ़ा था। यदि आपने मेरी फ्रेंच रेवोल्यूशन की वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पर उस वीडियो को देख सकते हैं। मैंने उस चैप्टर को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया है। जब लुई सिक्सटीन्थ शासक बना था तो उससे पहले जितने भी शासक थे वो कंटिन्यूअसली युद्ध में बिजी थे, वॉर्स में बिजी थे, जिसकी वजह से उसका जो ट्रेजर था, जो खजाना था, वो खाली हो चुका था। और लगातार युद्ध लड़ने की वजह से फ्रांस को बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक यानी कि आर्थिक नुकसान झेलना पड़ा था। और उसी युद्ध की वजह से दो बिलियन लिब्रे, लिब्रे वहाँ की मुद्रा है, जैसे आपके यहाँ पर करेंसी रुपया है, हम हर अपनी वस्तु को रुपये में तोलते हैं या रुपये से खरीदते हैं, तो ऐसे ही जैसे हमारी रुपया है वहाँ पर यानी कि फ्रांस में उस मुद्रा का नाम है लिब्रे। तो दो मिलियन लिब्रे का कर्ज चढ़ गया था और राजा का इस बात के ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ा था। उसकी लाइफस्टाइल वैसी ही थी, शान शौकत भरी। उसने बहुत सारा पैसा खर्च करके वर्साय में एक महल बनवाया जिसके अंदर बहुत बेशकीमती मिरर्स यानी कि शीशे लगवाए गए, जिसके ऊपर बहुत सारा पैसा खर्च हुआ। तो ये बेसिक रीजंस थे उस समय पर फ्रांस की स्थिति को एक्सप्लेन करने के लिए। आप अपने क्वेश्चंस को, आप अपने आंसर्स को इस तरह से डायग्राम फॉर्म में लिख सकते हो। इंग्लिश मीडियम वाले इस आंसर्स को देख सकते हैं और हिंदी मीडियम वाले इस आंसर को। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपको जैकोबियन क्लब जो था फ्रांस में, उसकी राइज यानी कि वो कैसे बना, ये आपको बताना है। तो फर्स्ट पॉइंट मैं आपको बताती हूँ कि जो रेवोल्यूशनरीज ने 1848 में जो लगातार क्रांति कर रहे थे, रेवोल्यूशन कर रहे थे, वो बहुत सारा नुकसान लेकर आए और उस समय पर लोगों को बहुत सारी इकोनॉमिक हार्डशिप भी थी। ड्रॉट था जिसकी वजह से जो फसल थी वो ख़राब हो गई थी, क्रॉप अच्छी नहीं हुई थी और जो प्राइस थे ब्रेड के, रोटी के, वो इंक्रीज हो गए थे। लोगों की वेजेस जो थी वो फिक्स थी, तो वो ब्रेड नहीं खरीद पा रहे थे, जिसकी वजह से जिसे नाम दिया गया इकोनॉमिक हार्डशिप का।
उस समय पर गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को डिस्कस करने का जो सबसे इम्पॉर्टेंट वे था वो था पॉलिटिकल क्लब्स। तो बहुत सारे लोगों ने गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को डिस्क्राइब डिस्कस करने के लिए पॉलिटिकल क्लब्स बनाने शुरू किए और उन्हीं पॉलिटिकल क्लब्स में से एक इंपॉर्टेंट क्लब था जैकोबियन क्लब, जिसके अंदर जो मेंबर्स थे वो small shopkeepers, shoe maker, servants, workers ये सब थे और इनका लीडर था मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर। अब मुझे बताइए आपको इस आंसर में क्या नहीं समझ आया? इसी क्वेश्चन, इसी आंसर को मैंने हिंदी मीडियम में भी लिखा है, आप यहाँ से उसको नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि दुनिया के लिए, वर्ल्ड के लिए जो लिगेसी थी, विरासत थी, फ्रांस की क्रांति ने ऐसे कौन से आइडियल्स थे जो दिए थे? सबसे पहला है लिबर्टी, स्वतंत्रता, कि किसी को भी किसी दूसरे कंट्री के अंदर कॉलोनियल या उपनिवेश बनने का अधिकार नहीं है। सबको अधिकार है कि वो अपनी आज़ादी प्राप्त करें और फ्रीडम को एंजॉय करें। इक्वालिटी का प्रिंसिपल दिया, फीलिंग ऑफ फ्रैटर्निटी, बंधुत्व की भावना दी, डेमोक्रेसी यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन बेस्ड जो रूल है वो दिया। उसके साथ जितना भी फ्यूडल प्रिविलेजेस थी यानी कि सामंतवाद जो था उसको ख़त्म कर दिया गया। Here you can see in both languages, English और हिंदी। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। This is the important question है कि नेपोलियन के उदय को आप कैसे समझ सकते हो। Explain the rise of Napoleon. First of all मैंने इसमें दो ईयर्स मेंशन किए हैं। इन केस यदि आपको ईयर याद नहीं रहते हैं तो इट्स परफेक्टली ओके बेटा, आपको जितना याद आता है आप उतना लिखें। लेकिन यदि आपको क्वेश्चन नहीं समझ आ रहा है तो आप उसको एक बार, दो बार, तीन बार पहले क्वेश्चन को समझिए, उसके बाद आप आंसर को पढ़िए। और ये एक, यदि आप इसको एक स्टोरी की तरह याद कर सकते हो, लेकिन ऊट पटांग स्टोरी के जैसे इसको लिखना नहीं है कि आपसे पूछा नेपोलियन के बारे में है और आप लिख रहे हो रूसो के बारे में, तो ऐसे ही नहीं होना चाहिए ना। एटलीस्ट आपका आंसर जो है वो रेलेवेंट होना चाहिए, जो आपसे पूछा गया है आपको केवल उसी का आंसर देना है।
अब हमने पढ़ा था कि जब फ्रांस के अंदर डायरेक्टरी बनी, उस डायरेक्टरी के अंदर लेजिस्लेटिव असेंबली जो थी वो, वो अपने में से पाँच मेंबर्स को सेलेक्ट करती थी, जिसको डायरेक्टरी कहते थे। लेकिन दोनों लेजिस्लेटिव असेंबलीज और जो डायरेक्टरी थी उसके बीच में हमेशा से डिस्प्यूट रहता था, जिसका फ़ायदा उठाया नेपोलियन ने। तो 1799 में जो डायरेक्टरी का रूल था उसको ख़त्म करके नेपोलियन फ्रांस का फर्स्ट काउंसिल बन गया। फिर उसने 1793 से 1796 तक उसने ऑलमोस्ट जो पूरा मिड वेस्टर्न यूरोप था उसके ऊपर अपना अधिकार कर लिया था। और उसने उससे पहले जितने भी टेरिटरीज खोई थी वो सब वापस ले ली। एंड वो बहुत अच्छा फाइटर था। उसने पर्शिया, ऑस्ट्रिया और रूस को भी हरा दिया था। और उसने जो डिस्प्यूट से बचने के लिए, कॉन्फ्लिक्ट से बचने के लिए क्या किया, अपने जितने भी रिलेटिव्स थे, अपनी जीती गई टेरिटरीज में उनको शासन दिया ताकि डिस्प्यूट की कोई प्रॉब्लम ही ना हो। तो पता चला आपको कितना स्मार्ट था वो। आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ आया होगा। डायरेक्टरी के रूल को ख़त्म करके नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बना था, लेकिन उससे पहले उसने पूरे मिड वेस्टर्न यूरोप को जीत लिया था। उसने जितनी भी अपनी टेरिटरीज खोई थी सब वापस ले ली थी। उसने प्रशिया, ऑस्ट्रिया और रशिया को भी हरा दिया था। और कॉन्फ्लिक्ट से बचने के लिए, डिस्प्यूट से बचने के लिए अपनी जीती हुई टेरिटरीज के अंदर अपने रिलेटिव्स को उसने रूलर बनाया था। दिस इज़ फ्रेंच रेवोल्यूशन के कॉजेस। फ्रांस की क्रांति क्यों हुई? अब यहाँ पर देखिए, आपको मैं वही बात बता रही थी। मान लीजिए ये क्वेश्चन आपको फाइव मार्क्स में आता है, तो this is the first heading, political cause, ये इसकी explanation. This is second heading, explanation, heading, explanation, heading, explanation, heading and explanation. आप देख सकते हो कि मैंने डायग्राम फॉर्म में भी आपको पूरी चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन कर दी है और आपको कोई भी लंबे लंबे पैराग्राफ्स, आप इस तरीके से इस क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कर सकते हो। इसी को हिंदी में लिखा है। This is for Hindi medium students. France की क्रांति के क्या कारण थे? आपको लंबी लंबी लाइन, लंबे लंबे पैराग्राफ लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह से डायग्राम फॉर्म में भी अपने क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से अटैम्प्ट कर सकते हो। आप जो क्वेश्चंस अटैम्प्ट करेंगे इस तरीके से आपका हर पॉइंट क्लियर टीचर को दिखाई देगा, तो जो भी एग्जामिनर होगा वो आपके मार्क्स काट ही नहीं सकता। अब मैंने आपको जो बताया था कि फाइव मार्क्स के क्वेश्चन में आपको एक्सप्लेनेशन मस्ट है। इस क्वेश्चन में देखिए आपको पॉइंट और एक्सप्लेनेशन दोनों दी गई हैं, तो यदि आप इस तरीके से क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हो तो हंड्रेड परसेंट श्योर आपको पूरे फाइव मार्क्स मिलेंगे। लेकिन आप ये देखिए आपको लिखना कितना कम पड़ा और आपको पूरे फाइव मार्क्स मिल गए। तो बेटा हमें Hardwork करना है, लेकिन स्मार्ट तरीके से। आप पूरे पेज, एक पेज, डेढ़ पेज जितना क्वेश्चंस मत लर्न करिए, इस तरह से डायग्राम बनाने की कोशिश करिए। यदि आप अपने आप ऐसे डायग्राम्स बनाना सीख जाएँगे तो social science में आपके पूरे मार्क्स आएँगे और कोई भी आपके मार्क्स नहीं काट पाएगा। उसके बाद एक फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है जो लास्ट session में, यानी कि जब ने आपने नाइन्थ का जो session अटेम्प्ट किया है 2019 टू 20 वाला, उसके पीरियोडिक कह लो या टर्म वन कह लो, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि सबसिस्टेंस क्राइसिस क्या होता है और इसने फ्रेंच रेवोल्यूशन को कैसे ट्रिगर किया। तो सबसिस्टेंस क्राइसिस होता क्या है? एक ऐसी एक्सट्रीम कंडीशन होती है जिसमें जो मीन्स होते हैं लाइवलीहुड के वो खतरे में आ जाते हैं, यानी कि आपका जीवन जो है वो खतरे में आ जाता है। अब इसने ट्रिगर कैसे किया? उस समय पर जो वेजेस थे वो फिक्स थे और प्राइस का जो ब्रेड का प्राइस था वो बहुत ज़्यादा था, तो जो वर्कर्स थे वो ख़रीद नहीं पा रहे थे, जिसकी वजह से लोगों के अंदर बहुत गुस्सा हुआ और उन्होंने क्रांति करने की सोची। सेकेंड थिंग, जो लोग हैं वो लगातार बढ़ते हुए प्राइसेस से बहुत परेशान हो चुके थे।
और वो अब इन सबसे छुटकारा चाह रहे थे। दूसरा, जो लगातार हेल यानी कि ओलावृष्टि और सूखा ड्रॉट ने उनकी लाइफ को बहुत डिफ़िकल्ट कर दिया था। और ऊपर से जो किंग है यानी कि लुई सिक्सटीन्थ, उन्होंने अपने खाली ट्रेजरी को भरने के लिए इंक्रीज द टैक्स, उन्होंने टैक्स को इंक्रीज करने का ऑर्डर पास करवाना चाहा, जिससे लोग जो पहले से बहुत गुस्सा थे उनका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुँच गया। और वुमेन्स को बेकरी शॉप्स पर लंबी लंबी क्यूज़ में खड़ा होना पड़ता था, उसके बाद भी उनको ब्रेड नहीं मिलती थी, जिससे औरतों में भी महिलाओं में भी बहुत गुस्सा आया और उन्होंने बेकरी शॉप्स को अटैक करना शुरू कर दिया। और इस तरह से सब कॉमन मिडिल क्लास लोगों की वजह से जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन है वो एकदम से स्टार्ट हो गया। This is for English medium students and this is for Hindi medium students. जीविका संकट इसको बोलते हैं या फिर इसको as it is subsistence crisis Hindi में भी लिखकर आ सकता है। आपको आई होप आपको ये पूरा क्लियर होगा। Thank you very much. आपको यदि ये session पसंद आया हो तो इस CHANNEL को subscribe करें, अपने friends के साथ शेयर करें। यदि आप इसमें, अभी मैंने ये session बाइलिंगुअल बनाया है, यदि आप इसको सेपरेट चाह रहे हैं, हर चैप्टर का चाह रहे हैं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें। मैं आपके लिए ऐसे और भी इंटरेस्टिंग सेशंस लेकर आती रहूँगी। Thank you.